Good morning dear student. Today we will start a new topic that is layer effect and style. अब हम जानेंगे कि कैसे हम लेयर में इफ़ेक्ट डालें और style. Photoshop provide a variety of effect. Photoshop आपको काफ़ी इफ़ेक्ट प्रोवाइड करता है, जैसे शेडो हुआ, glow, bevel, emboss and overlay. These effect change the appearance of the layer content. जब आप इनमें लेयर में डालेंगे तो ये आपका इफेक्ट इमेज में काफ़ी चेंज ले आएगा। To apply the layer effect follow the given point. Step one, select a layer in the layer panel. सबसे पहले आप लेयर सेलेक्ट करिए लेयर पैनल में। स्टेप टू, लेयर स्टाइल में आप क्लिक करिए बटन पे, जो कि आपका bottom of the layer panel में है। स्टेप थ्री में choose an effect from the display list. जो डिस्प्ले लिस्ट में है आप उसमें चूज़ करिए जो भी आपको इफ़ेक्ट चाहिए। स्टेप फोर में the layer style dialog box appear. आपका फिर एक layer style dialog box appear होगा। फिगर 11.13 में आप देख सकते हैं इफेक्ट लिस्ट, आप यहाँ पे चूज़ करिए जो भी आप चाहते हैं। फिर 11.14 फिगर में आप देख सकते हैं लेयर स्टाइल डायलॉग बॉक्स जो कि आपका अपेयर है। स्टेप फाइव में click OK to apply the effect. जो भी आपको इसमें इफेक्ट चाहिए आप उसे क्लिक करिए, फिर उसे ओके करिए। यहाँ पे आपका स्टाइल में क्लिक हुआ है ड्रॉप शेडो में, इसमें यहाँ पे क्लिक करिए, फिर ओके करिए। Observe that applied effect will reflect below the layer name in the layer panel. फिर आप ऑब्जर्व करिए कि यहाँ पे आपका जो भी इमेज आप डाले हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं फिगर 11.15 में अप्लाई ड्रॉप शेडो इफेक्ट, यहाँ पे थोड़ा शेडो इफेक्ट में आपने किया है तो ये इमेज बन के आपकी आ गई है। Vector mask, a vector mask is resolution independent path that clip out the content of the layer. ये आपका कंटेंट ऑफ द लेयर को क्लिप कर देती है। It will cut an object out of a picture. ये आपका जो पिक्चर का जो ऑब्जेक्ट है उसे कट करके शार्प एज में पिक्चर में डालेगा। आप यहाँ पे एग्जाम्पल में देख सकते हैं फिगर में। To use a vector mask follow the given step. सबसे पहला स्टेप है ड्रॉ एनी शेप और टाइप टेक्स्ट। फिगर 11.16 में सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है स्टार वर्क, यहाँ पे आप टाइप करिए टेक्स्ट या तो फिर शेप डालिए। स्टेप टू में इंसर्ट एन इमेज, यहाँ पे कोई भी आप इंसर्ट करिए image which you want to add in a shape और टेक्स्ट, जो भी आप टेक्स्ट में ऐड करना चाहते हैं या फिर कोई शेप में, जैसे कि यहाँ पे फिगर 11.17 में ऐड किया गया है एक इमेज।
स्टेप थ्री में click the vector mask button, फिर सबसे पहले आप वेक्टर मास्क बटन में क्लिक करिए, मास्क पैनल में है, फिर चूज़ करिए लेयर, फिर वेक्टर मास्क करंट पाथ में आप चूज़ करिएगा। आप देख सकते हैं जो पिक्चर आपने डाला था और जो टेक्स्ट लिखा था वो पिक्चर को कट करके एक बहुत प्यारा उसमें लिख दिया है स्टार वॉर। ये आपका जो इफ़ेक्ट आया है इसे मास्क्ड वेक्टर हम बोलते हैं। फिगर 11.9 में आप देख सकते हैं।